आशा कर्मिचारियों की और से बीतिक लंबे अर्शे से विवेद मांगों को लेकर आंदुलन किया चारा है लेकिन उनकी मांगे पूरी नहीं होने के कारण सोंवार को फिर एक पार उनकी और से आंदुलन कर मूर्चान निकाला किया खंडोबा देवस्थान सुभा शिरोल से निकले सम्मूर्चे में बड़िस संख्या में आशावकस मौचो थी आशा एवं समूह प्रवर्थक करमचारी संखन नागपूर ने सोंवार को खंडोबा देवस्थान सुभाश रोड से अनुशासित तरीके से विशाल मूर्चे का आयोजन किया राजिंदर साथे, मेशराम और रंजना पवनिकर के नितरूतों में निकाले गए इस मौर्चे में सेकडो आशा और समूह के प्रवर्थक शामिल हुए इस दर्मियान उन्होंने कहा कि आशा और समोह के प्रवर्दकों को स्वास्था कर्मियों का दर्जा देकर निवनतब मजदूरी मिलनी चाहिए आशा कार्यकरताओं और समोह के प्रमोटर को रुपए का भुकतान किया जाना चाहिए और आशा कार्य करताओं और समो के प्रमोटर को 2020 से स्टेशनरी बता नहीं दिया गया है उसे भी देना चाहिए ऐसे विविद मांगे उनकी ओर से की गई बता दे कि आशा कर्मचारियों के और से बीते एक लंबे अर्शे से विविद मांगो को लेकर अंदुलन किया जा रहा है तो आप देखने वाली बात ये है कि उनकी ये तमाम मांगे पूरी कब होगी रोशन बोकडे के साथ दिशा हटवार जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं तकलीफ बवासिर की है बवासिर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार अभियुदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महा पुष्प सोसाइटी शताबदी नगर चौक से मनीश नगर रोड नागपूर